हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू नेश्रल पूजा कैसे हो आप सब तो अगर आप फर्स टाइब मेरे चैनल पर आयो तो मेरे चैनल को कर लेना सब्सक्राइब सैड में जो बेल आइकोन होता है इसको जरू क्लिक करना जिसे मैं कोई भी वीडियो डालू सबसे पहले आप देख पा हो आपको पता चल गया होगा टाइटल और थम्लें देखकर तो आज मैं बात करने वाली हूं अपने बालों के लिए लेकिन आज में हीर फॉल के लिए बात नहीं करूंगी आज मैं बात करूंगी आपसे आज मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा जादू नुस्खा जैसे आप जादू समझ सकते हो कि आपने देखा होगा कि आज कल के टाइम में बच्चों के भी सफेद बाल होने लगे मतला टाइम से पहले देखिए टाइम पर तो सब का बढ़ापा आना है टाइम पर अगर बाल सफेद होते तब भी अच्छे लगते हैं अगर जुनिया चेरे पर आ तो मैं तीन मेने की निए बोल दियुक्त तो तीन मेने आपको ये लगाने पड़ेगा अब आपको क्या करना है सबसे पहले तो मैं दो-तीन चीज बताती हूँ जो आपको अपनी डैट में सामिल कर दी होगी सबसे जो मेन है आमला आप आमला को किसी भी तरीके से खाईए आ फिर इसका पउडर कृईए अगर आपके घर में पाउडर एक चमच़ा पाउडर पीट में शामिल करें और दूसरी चीज वो दो को तो मेथी दाना मेधी को भी आप पमीड सामिल कर बिए अगर आप इसके आपनी युदान करोगे तो इसके इतने ज्यादा फाइदनиш तो अब मैं आपको बताने जारे हूं एक पैक यह पैक आपको लगाना है हथे वे तीन या चार दें ठीक है इसको आपको लगाना है और लगाना कैसे है सबसे पहले में बता दू आपके बाल एक दम साप और धुले हुए रहने मतलब बहुत ज़्यादा जरूरी है तो सबसे अपने बालों में अच्छा सा सेंफू करें जो भी आप सेंफू करते हो उसके बाद बालों को सुखा लें उसके बाद जो मैं पैक बताने जारे हूं इस पैक को लगाए आपको क्या लेना है अपने बालों की लेंद की अरुसार की आपके बाल कितने लंबे हैं कितने घने ह ऐस साफ से लेना यह जैसे कि मेरे वालें तो मैं अपने से कमड दुर्ण जार्यहें करें। तो आपको नीबू लेना है नीबू का रस तो मैं अपने बालों के लिए दो नीबू का रस लेती हूँ तो आप अपने बालों के इसाफ से लें ठीके नीबू का रस और उतना ही आपको लेना है आमले का रस तो जो कच्छा आमले मार्केट में आ रहा है इस आमले को लाके और अच्छे से मिक्सी में पीस के और पीसने पद इसका आप जूस निकाल लें और एक साथ आप जूस निकालके फ्रीज में स्टोर करके भी रख सकते हो एक हफते की लिए ये विल्कुल भी खराब नहीं होगा और एक हफते तक आप इसे यूज कर सकते हो ठीक है तो दोनों की क् think can the rest? दोन की बराबर मातरा में लेना है और अच्छे से कर लेना है mix दोनों चीजह को mix कर लिया mix करने के बाद अगर आप चाहते हो तो उसमेndर करती की और अपकी ऊपर है चाहते तो नहीं चाहते तो कि यह फम्म कर आप कर आपिंए different मसाज करने के बाद कम से कम दो घंटे के लिए अपने बालों में से छोड़ दीजिए और अगर आप चाहते हो कि नाइट में लगा के इसे छोड़ना चाहते तो मौर्दिंग में आप दूले तो बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए तो मैं काऊंगी आप नाइट इसके बाद भी लगता है कि नहीं मुझे तो सेंपू करना है तो आपकी मर्जी आप कर सकते हो तो करने के बाद और इसको आपको हपते में तीन या चार दिन करना है आप देखोगे तीन महिने आप इसे करके देखिए अगर आपके सफिद वाल भी है तो सफिद वाल भी बूलना नेच्ट वीडियो में फिर में बनूंगी बाबाए